Radio city 91.1 पर लिटरली ये कॉफी विद करण स्क्वायर हो रहा है because दो करण एंड जतिन यहाँ पर एंड वंडरफुल शो आ रहा है। Trailer is rocking Khakee The Bihar Chapter. तो दोनों को congratulations, thank you so much for joining Karan and thank you. पहले तो तुम्हारा हाथ मिलाना इसलिए इंपॉर्टेंट है, एक साल पहले जतिन से मिले थे और ऑफ कैमरा हम बात कर रहे थे, एग्जैक्ट डेट के साथ बता दिया कब मिले। What a wonderful performance आपका 83 में, अभी भी फ्रेश है सारा सब कुछ यार।
Thank you so much, thank you so much.
क्या क्या तारीफें मिली थी पहले, ये छोटा सा हम उसमें बात करेंगे।
बहुत सारी तारीफों में मुझे ये था कि because Yashpal sir तो रहे नहीं, तो उनकी फैमिली जब सिनेमा हॉल में फिल्म देख रही थी तो मैं उनके साथ ही था और uh, वो इतने खुश थे वो लोग।
जी।
मैम तो मतलब ऑलमोस्ट हर सीन में रो रही थी जब जब यशपाल सर आ रहे थे, उनके बेटे, उनकी दोनों बेटियां थीं। तो मुझे उनसे वैलिडेशन की बहुत uh, वो थी ज़रूरत कि हाँ यार, तो उन्होंने मुझे ये बोला था कि अब उनके बेटे ने मुझे ये बात बोली थी कि पापा बिल्कुल ऐसे रिएक्ट करते थे, क्योंकि वो बहुत थोड़े से वो ना गुस्से वाले भी थे और बिल्कुल उनके अंदर ऐसे भरा हुआ था देश को लेके, क्रिकेट को लेके कि यार हमारे देश का नाम होना चाहिए, जीतना चाहिए, क्रिकेट में मुझे ये करना चाहिए।
वाह। हम्म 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 जी। जी। जी।
तो उनके रिस्पॉन्स से मेरे को इतना अच्छा लगा था कि मुझे बस यशपाल सर को मैं मिस करता रहा, बट वो उन्होंने कह दिया कि हमें अच्छा लगा तो मेरे लिए सफल हो गया सब।
नहीं नहीं, जबरदस्त किया था, everybody loved it And what a wonderful movie that was.
Really?
लेकिन here we are, Netflix का Khakee The Bihar Chapter, और Karan Tacker इतना सीरियस है अपने काम को लेकर कि उसने अपना Instagram पर बायो भी चेंज कर दिया, हम ही पुलिस है। <laughs> What a lovely dialogue. What was the thing कि आपको ये बोला कि यार, क्योंकि आपने इसके पहले भी थोड़ा स्पाई वाला, डिटेक्टिव वाला काम किया है, तो इसमें बोला चलो वर्दी दे रहे हैं, कर ही लेता हूं मैं काम।
Uh, 100% मम्मी, जब नीरज सर का like calls you on something, you don't want to say no.
Yeah. Hmm.
Uh, these are opportunities जो हर एक एक्टर uh, जिसके लिए रुकता है।
Yeah.
तो जब ये मुझे ऑफर किया गया था तो definitely there was a no brainer कि अगर Neeraj sir is backing this project in any way possible, you know, whether as a writer, director, showrunner or just uh, share as a producer, uh, I knew that it's going to turn out to be great on paper.
Hmm.
So that was the idea.
अच्छा।
And of course, uh, it हम ही पुलिस जो लाइन है, ये ट्रेलर के बाद, टीजर के बाद एक्चुअली बहुत ही रेजोनेट करने लग गई सबके साथ।
अच्छा। हम्म।
तो सबका मेरे को मैसेज ही ऐसे ही आता था, सिर्फ इतना ही आता था कि हम ही पुलिस है और तालियां आती थी, जो इमोजी होता है।
हम ही पुलिस। Yeah, yeah.
सो कहीं ना कहीं आपको भी समझ आता है कि कोई क्या चीज रेजोनेट कर रही है।
हाँ।
So I thought it's quite befitting.
तो कितने रील्स बन गए उस, I am sure वो लाइन पे बहुत रील्स कुछ देखा आपने बने होंगे।
मैंने एक्चुअली अपना Instagram इतना चेक नहीं किया है रिसेंटली। अब पता नहीं, एक अच्छी आदत मेरी ये हो गई है।
नहीं करते आप?
अब मैं, अब पिछले दो महीने से मैंने नहीं किया है। दो महीने से मेरी आदत ही छूट गई है Instagram चेक करने की।
वाओ।
अब जब मतलब कोई काम की चीज आती है तब लगा लेता हूँ।
हम्म।
बट बट अच्छा लग रहा है कि, कि रेजोनेट कर रहा है। अगर इस पर रील्स बनेगी इवेंचुअली तो मजा आएगा, because I think her actor चाहता है कि उसका एक डायलॉग हिट हो जाए।
Uh, क्यों कहीं ना कहीं पूरे करियर में वो रेजोनेट करता है तो अगर हम ही पुलिस हैं uh, ये रेजोनेट हो जाए तो मजा आ जाएगा यार।
हम्म। हम्म।
वाकई
आप Instagram चेक नहीं करते ये चेक करते हैं लेकिन रिप्लाई नहीं करते।
मैं बहुत माफ़ी चाहता हूँ।
नहीं नहीं ये चेक करते हैं। ये आज सुबह से सारे वही गाने गा रहे हैं जो मैंने पोस्ट किए
रिप्लाई नहीं करते। मैं पिछले साल जब इनका <laughs> क्या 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 बोल रहे?
इत्तेफाक है वो। वो इत्तेफाक है। करण कह रहे हैं कि ये सुबह से वही गाने गा रहे हैं जो मैं सुन रहा हूँ सुबह से। तो मैंने कहा इत्तेफाक की बात है, ट्यूनिंग है।
अच्छा ओ। नहीं बट ये मैं आपको बता रहा हूँ लास्ट ईयर नहीं नहीं लास्ट ईयर मैंने जब जब इनका इंटरव्यू चलाया है ये मेरा स्टोरी देखते मुझे लगा रिप्लाई करेंगे लेकिन इनको रिप्लाई नहीं करते आप।
नहीं यार ये रिप्लाई करते हैं मेरा रिप्लाई अच्छा आप उनमें से है जो देखते हैं कि मेरी स्टोरी किसने देखी है?
यार वो
हाँ।
यार ये ना ये कॉन्सेप्ट बैन हो जाना चाहिए।
यार हमारे मिलियन में फॉलोअर नहीं है भाई हमारा 400 500 भी देख लिया हम खुश हो जाते हैं।
नहीं क्योंकि मेरे साथ भी बहुत होता है क्योंकि स्टोरी आप देख नहीं रहे। You know you not really going on somebody's profile to see the story आप तो
हाँ।
करेक्ट
स्टोरी माइंडलेसली चेक कर रहे हैं तो आपको पता नहीं चलता आप क्या देख रहे हैं because it becomes like a second nature I am defending you
True
हाँ मैं कई बार ऐसा होता भी है, अभी पता है आप इतने में सोचते हो ना कि क्या
हाँ।
हाँ हाँ।
एक्शन लेना है तो उतने में कोई और चीज आ जाती है या कुछ और हो जाता है, इसलिए कभी कभी ऐसा हो जाता है।
हाँ।
इन्होंने Instagram छोड़ दिया था, मेरा बड़ा दिल करता है कि मुझसे बहुत कम उस पर रहूं।
अच्छा अच्छा।
नहीं बड़ी मेरी आदत है मैं हर फ्राइडे को अपना Instagram डिलीट कर देता हूँ।
है?
मैं हर फ्राइडे मैं बताता हूँ क्यों उसके पीछे बड़ा अच्छा रीजन है। फ्राइडे सैटरडे संडे वीकेंड होता है।
हाँ हाँ
अब वीकेंड आपके एंजॉयमेंट के लिए। अब क्या होता है ना Instagram और ये सारी चीजें इतनी एडिक्टिव हैं कि आप अपनी जिंदगी कम एंजॉय करते हैं ये देख रहे होते हैं कि दूसरे क्या कर रहे हैं।
हाँ। हम्म।
तो मैं एज अ रिलीजियस प्रैक्टिस या तो थर्सडे मोस्टली या Friday I delete my Instagram and I reinstall it on Monday morning so that I can live a very good social life, social family, whatever, uh, and have a good weekend because I really relish my weekends.
wow.
I love my Friday nights and my Saturday nights. So
तो क्या करते हैं आप वीकेंड को फ्राइडे नाइट पार्टी की क्या सीन है?
नहीं मैं मैं ज़्यादा पार्टी नहीं हो सकता मैं घर पे बैठ के अकेला पिक्चर देख रहा हूँ रात के साढ़े दस बजे सो जाऊँ।
अच्छा।
वो जरूरी नहीं है बट मुझे ये अच्छा लगता है कि ये सिर्फ अब मेरा वक्त है इसको मैं अपने तरीके से बिताऊँगा चाहे मैं बाहर जाऊँ चाहे मैं अपने परिवार के साथ लिविंग रूम में बैठ के खाना खाऊं या अपनी एकांत में रहूँ या किताब पढ़ूं या पॉडकास्ट देखूँ that's my time I don't want to be disturbed by somebody else's way of living life
मी टाइम की बात।
hmm.
and oh mother fuck
Oh, is it so? We had no idea. We had no
Jesus.
Oh my God hijack
at all.
Girls in the house.
It's called barging in.
wow three pretty girls
Happening.
बहुत बढ़िया।
You should
walking in
आप लोगों ने हमें मिस नहीं किया।
always barge in. What's up? Why not, man?
बिल्कुल मिस किया कुर्सियाँ लगाई हैं कहाँ है?
All your goosebumps.
Please sit please sit
अरे guys, stop the romance. Stop the romance now. हम भी इधर हैं।
Why?
wow I love this
Borderline jealous?
हमसे Close to fighting.
आओ बैठो बैठो बैठो।
हमसे भी मिलो।
नहीं I would want to take this credit मेरे शो का नाम हो गया रेडियो वाला boyfriend so all the girls are here
Are you married? Why?
कैसी हो तुम?
I
You changed your screening date.
How are you? All good?
अच्छा लगा आपसे मिलके। नहीं इतना इसको पता करना है कि मैं किसकी
How? I was wearing a three-piece velvet suit.
Hi, I'm Karan from Radio City. Hi, Aishwarya.
पता नहीं क्यों छुपा रही है।
I was home, so I finished shoot.
Karan came and took all the footage from our
I went home. I had fittings everywhere.
अच्छा उसने ऐसा करके आ गया वो।
Oh, is it? Best time, best time.
But I've been
बैठ जाओ, कुर्सियाँ लगा दो, please sit.
कुर्सियाँ लेके आते हैं।
Please sit.
कुर्सियाँ लेके आते हैं।
one post I have put, not a story.
हाँ ले आओ ले आओ ले आओ, एक राउंड हो जाएगा। अच्छा ले आओ, ला देगा कोई?
I put a
अच्छा मतलब इनको नहीं बैठाना साथ में?
इसमें क्या है?
बाद में बाद में I have to fight with him यार.
अभी अभी कर दो ना फाइट।
Three three women come on set,
नहीं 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 बाद में करते हैं. How you doing?
I'm good,
copy my concept.
How you doing?
I don't
I'm good, I'm
सब बढ़िया?
get one hug.
हाँ हाँ.
nice.
So I don't get one hug from three girls.
Don't deserve a hug.
अरे यार, he's asking for something.
ये जो भी था एडिट मत करना, बहुत मजा आया।
सारा माहौल लूट के ले गई।
डर गया भाई, मैं एकदम से फट करके मैं झटका लगा
मैं भी डर गया, मैं बोला ये क्या हो गया। तो पासवर्ड आपने नोट्स में लिख के रखा है कि याद है?
नहीं, वो तो आजकल ये फोन बड़े अच्छे हो गए ना यार, वो शक्ल देख के पहचान के वापस ऐप।
अच्छा, वाह, ये इसके लिए मैं ये सोच के डिलीट नहीं करता कि इतने सारे पासवर्ड याद कौन रखे।
हाँ, सो अब सोचो अगर बैंक का पासवर्ड, Instagram का पासवर्ड और गर्लफ्रेंड को भी पता हो तो हालत क्या हो जाए।
नहीं पता, आजकल पता होना।
मेरी कुछ लाइफ ऐसी ही थी <laughs> एक वक्त।
लेकिन मैं, मैं जानता हूँ, एक, एक दो वीकेंड मैंने आपको लोखंड वाला कांस्टेंट देखा हुआ है, अ, हाँ, इसलिए मैकडोनल्ड्स के बाहर स्पेसिफिकली रात को 11-12 बजे।
मैं लोखंड वाला ही रहता हूँ
इज that your weekend का?
क्योंकि हाँ, मैं अपने घर से चल के निकलता हूँ।
हाँ
मेरे को मैकडोनल्ड्स में उनका जो संडे है वो बचपन से बड़ा अच्छा लगता है।
हाँ, अच्छा, संडे को संडे।
मतलब जब भी मन करे, मैं उस मामले में मुझे मेरे यहाँ एक्चुअली सिर्फ मीठे की बड़ी प्रॉब्लम है, तो मुझे हर खाने के बाद मीठा चाहिए होता है।
हाँ, wow. I think this problem is with Karan, सारे करण को, हाँ मेरे को भी।
हाँ अच्छा, सारे, हम सारे ऐसे। तो मेरा एक तरीका भी है मैकडोनल्ड्स का संडे बनाने का, जो वो भी सीख चुके हैं। तो अब मैं जाता हूँ तो मेरे को मशीन दे ही देते हैं।
ओह
तो मैं क्या करता हूँ, कप को पहले खाली खाली कप लेता हूँ, पहले उसमें चॉकलेट की एक लेयर डालता हूँ सॉस की, फिर वनीला आइसक्रीम डालता हूँ, फिर वापस एक लेयर डालता हूँ, फिर वापस वनीला आइसक्रीम डालता हूँ।
अच्छा
तो ये मेरे को तीन अलग पैसे देने पड़ते हैं चॉकलेट के, बट वो फिर खाने में जो मजा आता है ना वो एक अलग।
अच्छा, तो मैं वहाँ जाके बोलूँगा Karan Tacker वाला स- दे
Karan special,
करण स्पेशल।
देंगे। Okay, wonderful.
give me a Karan sundae.
<laughs> लेकिन आपकी काइंड ऑफ घर वापसी विथ नेटफ्लिक्स, सुपर हिट हो गया था सेक्रेड गेम्स, एंड वापस आप नेटफ्लिक्स पे आए हैं। uh, हाँ, 83 में एग्जैक्टली, हॉटस्टार पे भी है, तो मैंने ज़्यादा वहाँ देखा है वो।
इसी बीच में 83 आ गई नेटफ्लिक्स पे।
लेकिन, uh, क्या रीज़न था आपका कि यार ये मेरे को करना है? आपको पता है बिहार चैप्टर है, आगे और भी चैप्टर आएँगे तो और चैप्टर में अपने को मौका मिलेगा, ऐसा सीन है?
नहीं नहीं नहीं, वो तो थॉट था ही नहीं, वो उसका कनेक्शन है। मैं नेटफ्लिक्स ऑब्वियसली सुनते हैं तो आप हो ही जाते हैं, हाँ यार नेटफ्लिक्स है तो करना ही है।
Yeah.
नीरज पांडे सबसे बड़े फैक्टर हैं, because उनके साथ मैं पहले काम कर चुका हूँ और मेरी कांस्टेंट एक वो चल रही है उनके साथ ना, जद्दोजहद के कब मुझे मौका मिले उनके एक्शन कट सुनने का उनके मुंह से एज ए डायरेक्टर।
जी। Yeah. Wow.
तो मैं इसलिए लगा हुआ हूँ कि मैं उनके स्कूलिंग में पढ़ता रहूँ और फिर उनके, उनके यहाँ से ग्रेजुएट हो जाऊँ, तो एक बार उनके साथ काम करूँ, तो इसलिए कॉन्स्टेंटली कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म।
और फॉर्चुनेटली जो पहले फिल्म करी थी सातों चक्के उनके अंडर, वो भी बहुत अच्छी थी, कैरेक्टर भी बहुत अच्छा था वो बब्बे टशनी का।
जी, एब्सोल्युटली।
और साइमल्टेनियसली अगर इसकी बात करें तो ये भी वैसे ही इंटरेस्टिंग और बुक पे बेस्ड एक इंसिडेंस है, अ, और इसमें भी कैरेक्टर बड़ा इंटरेस्टिंग है, च्यवनप्राश, कैरेक्टर नाम च्यवनप्राश है और बहुत ही कमाल का कैरेक्टर है, वो अतरंगा है अपने अपने जोन का।
जी, अच्छा, नाम च्यवनप्राश है। वाओ। हम्म।
तो ये दो तीन चीज़ें ऐसी थी कि, और विकी सदाना कास्टिंग डायरेक्टर हैं, क्योंकि उनके साथ मेरा एक लंबा एसोसिएशन है, तो ये दो तीन चीज़ें थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर आपको ऐसा सिक्योर फील होता है कि यार यहाँ मैं अगर काम कर रहा हूँ तो ये मेरे लिए कुछ बेस्ट ही सोच रहे होंगे, और वही हुआ।
हम्म, हम्म।
आ, उन्होंने मुझे स्क्रिप्ट सुनाई डायरेक्टर भाव धूलिया ने और उमा शंकर जी ने। मैंने सुनी थोड़ी सी कहानी और फिर मुझे पता लगा कि ये कहानी मैं बहुत पहले, आज से 9-10 महीने पहले मैंने देखी थी।
ओह अच्छा।
तो अमित लोढ़ा की एक टेड टॉक है, उसमें उन्होंने बताई थी पूरी कहानी और मुझे लगा था बड़ा इंटरेस्टिंग वर्ल्ड है यार, और वो घूम के ऐसे आपके सामने आया,
वाह
But that is some crazy manifestation यार।
मुझे लगा अच्छा, मैं, मतलब वो मैनिफेस्टेशन भी हो कि मुझे मिल जाए करूं, कुछ नहीं, बस वो हो गया।
सबकॉन्शियस में चलेगी ना यार।
और वो एक दिन आपको कॉल आता है कि आ जाइए ऑफिस, और वही स्टोरी निकलती है वो। तो मैंने कहा यार बिल्कुल बिल्कुल, मैं रात को दो से ढाई बजे ये काम करता हूँ, मैं तुम्हारे लिए कुछ ना कुछ
हमारे लिए भी कुछ प्रे कर दीजिए कि कुछ तो <laughs> तो हमारा भी कुछ सच्चा हो जाए। देखो आज ट्राई करना, आज ग्यारह बज के ग्यारह मिनट हम हम सबके लिए।
मैं बिल्कुल कोशिश करूंगा साहब। दोपहर वाला तो निकल गया, रात वाले में कोशिश करूंगा। मगर वो है कि हर बार अभी भी ऑडिशंस के लिए जाना पड़ता है, अभी भी ऑडिशंस मांगते हैं, वो मुझे समझ नहीं आता। इनफैक्ट, uh, मैं नाम तो नहीं लूँगा उन एक्टर का। एक बार मैं ऐसे ही कहीं से आ रहा था और वो बहुत एडमायरर है मेरे काम के, he is also very good actor. तो वो मुझे मिल गए और बोले कि अरे बाबा क्या हाल है, कैसा, किधर, क्या। मैंने कहा बस भाई ऑडिशन दे के आ रहा हूँ। And they literally abuse and said अभी तक साले तेरे को ऑडिशन, तू क्या तेरा सीन है। मैंने कहा पता नहीं भाई, मतलब अभी भी जाना है, बुला रहे हैं। कह रहे यार ये क्या तरीका है, कब तक ऐसा चलेगा। मैंने कहा ये तो मुझे पता नहीं, लेकिन जो भी है, जो आ रहा है, जो मांग रहे हैं, मैं जा रहा हूँ। अपने तरफ से जो हो सकता है वो मैं कर रहा हूँ, यही मेरे हाथ में है, क्योंकि ना पहले किसी ने आके फिल्म ऐसे हाथ में दी थी, ना अब कोई देगा। लेकिन हाँ, वो मुझे चेंज करना है चीज़ें, उसके लिए मैं कॉन्स्टेंटली काम कर रहा हूँ, क्योंकि वो मेरे काम से ही बेहतर हो पाएगा।
हम्म हम्म हम्म
मेरे बोलने से नहीं होगा कि मुझे लीड दे दो, मेरा काम ऐसा होगा, मेरी डिमांड होगी, ऑडियंस प्यार करेगी, तो डेफिनेटली वो भी होगा एक दिन, और वो हो रहा है।
हम्म
फॉर्चुनेटली एक फिल्म है जो कि, uh, है मेरे कंधों पे, uh, जो कि मैं बहुत जल्द आने वाली है, वो रिलीज़ होगी, नेक्स्ट ईयर रिलीज़ होगी, तो I am looking forward to that. तो ये है।
We'll be waiting for that. I am sure killer काम करेंगे। लेकिन जैसे ये बात करें, आपके लिए भी थोड़ा ऐसा हो गया कि Karan Tacker की बात करें तो हमेशा बाइसेप्स, गुड लुक्स और बस, ऐसा होता है?
ये हंड्रेड परसेंट होता है यार। ब- ये ये एक बहुत ही बड़ा प्रेजुडिस है, that is quite a battle. तो मुझे मैं मैं हमेशा लोगों को मजाक में ये बोलता हूँ कि मैं ट्रिपल थ्रेट हूँ, मैं टीवी एक्टर हूँ, मैं फिट हूँ और मैं अंधेरी में रहता हूँ।
अच्छा। हाँ।
You know, तो आ, ये ये क्योंकि और ये ये ट्रिपल थ्रेट मैं अपने लिए नहीं हूँ जितना इंडस्ट्री की अपनी खुद की एक परसेप्शन है।
अंधेरी वाला इंपॉर्टेंट है। हाँ। जी।
uh, मुझे इन तीनों से कोई दिक्कत नहीं है। I feel like actor actor होता है, आप उसको किसी भी स्किन में डाल लें, uh, उसकी फिजिकलिटी मैटर नहीं करती।
ट्रू, ट्रू।
एक्सरसाइज करना मेरा शौक है, इसलिए मैं करता हूँ हर दिन।
जी।
uh, अब टीवी एक्टर मैं हूँ, मैं इस बात को लेके बहुत खुश हूँ, मुझे कोई शर्म नहीं है।
Yeah.
पर इंडस्ट्री को खुद ही अपनी एक वर्टिकल से आ, ये कंप्लेंट है, तो इसमें मेरी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट डेफिनेटली अब मेरे ग्रोथ के बीच में बहुत वो बात आती है।
Yeah.
आ, आज भी आ, जब मैं कोई ऑडिशन देने जाता हूँ और जब ऑडिशन सेलेक्ट हो जाता है बाय चांस तो वो बोलते नहीं यार वो टेलीविजन से हम किसी को लेना नहीं चाहते।
Oh.
Uh, तो मुझे आज भी लगता है कि यार ये बहुत ही मतलब you know we're in such an interesting time where you got three interesting verticals like television OTT and you got film And I feel like all three mediums have their own charm of working on it, quite frankly. I love working on television. I really, really enjoyed my stint of being on a, on a, on an, on a working acting set every single day of my life.
Hmm.
Um, and I enjoy the, the format of doing like an 80-day schedule. Uh, I truly feel an actor is as good as the project or the director.
Hmm.
So it totally depends on that. So that is always, uh, uh, that's, uh, that's always been a problem for me to go further in life because uh, it's been quite a barrier.
Yeah.
Uh, having said that, I've, I've realized कि ये इंडस्ट्री आपको बहुत ही ग्राउंडेड रखती है। मेरे हर शो के रिलीज के टाइम पे मैंने अपनी ज़िंदगी के सबसे ज़्यादा ऑडिशन दिए।
Wow.
<laughs> ये बहुत ही फनी रहा है। स्पेशल ऑप्स का जिस दिन ट्रेलर आया था, उस ट्रेलर मतलब ट्रेलर मैं पोस्ट कर रहा हूँ while sitting in a casting office line में रुका हुआ कि अगला ऑडिशन मेरा होगा। uh, इसके भी रिलीज के अराउंड मैंने कम से कम पाँच सात ऑडिशन दिए हैं। uh, मुझे ऑडिशन देने में कोई शर्म नहीं आती क्योंकि मुझे लगता है कि ऑडिशन ही आप, क्योंकि अगर आपके ऊपर कोई एक मेकर पैसा लगा रहा है तो वो भी देखना चाहेगा कि at least the best choice possible.
Oh. Ji. Hmm.
और अब तो ऐसा हो गया कि मुझे ऑडिशन देने मजा आता है क्योंकि उस दिन आपको काम करने का मौका मिल जाता है, you know, तो आपको एक एक सीन करने का मौका मिल जाता है या पाँच छह सीन करने का मौका मिल जाता है।
True, true.
So I really enjoy the process of auditioning and also somewhere it gives you a sense of merit that you got it on a kind of a merit.
Hmm.
Um, but yes, it's been tough. I won't deny it. I don't want to glorify the fact that it's been tough. But दिक्कत आती है कि आप टीवी से हैं, आपका बैकग्राउंड ये है और इसलिए आपको लोग काम नहीं देना चाहते हैं।
Hmm. Hmm.
बल्कि मेरा मानना उल्टा होता है कि अगर आपको एक एक्टर, वर्किंग एक्टर मिलता है जो थोड़ा टेक्निकली साउंड है, तो थोड़ा तैयार एक्टर मिलता है।
Yeah. Hmm.
बट पता नहीं, वो I hope कि इस शो के बाद लोगों की सोच थोड़ी बदल जाए।
Hmm. Absolutely. So let's talk about the performance here जो आप दोनों कर रहे हैं। पेपर पे सीन पढ़ने में मजा आता है, लेकिन जैसे एटी थ्री में जो फाइनल वाला है, इमोशनल वाला, आउट आउटबर्स्ट वाला मोमेंट है जब जीत जाते हैं, तो आप दोनों के साथ जब आप ये शो शूट कर रहे थे, कौन सा एक सीन है जो आप मतलब इतने इमोशनल हो गए, भावुक हो गए, आई किल्ड it यार, ऐसा है एक भी सीन?
हम्म, एक एक सीन है वो बेसिकली वो ऐसे मोमेंट पे आता है फिल्म सीरीज के अंदर।
तो आपके दिमाग में क्या चल रहा था तभी जब ये करने गए थे वो सीन?
कुछ दिमाग में चलाने जैसा कुछ नहीं था, मतलब उसको जी मैं मतलब ऐसा बहुत ज़्यादा उसका वो नहीं करता, मुझे जीने का बहुत ज़्यादा मन करता है उसको ना कि इसको इतना उसका बैक स्टोरी रखना है दिमाग में ताकि वो बैक स्टोरी मुझे पुश करे और मैं डायलॉग बोल दूँ।
हम्म। जी जी जी।
वो ऐसा नहीं कि मैं डायलॉग याद करता रहूँ और बोलूँ, फिर वो दो अलग चीज़ें हो जाती हैं।
हम्म। जी।
तो एक सीन है जहाँ पे वो चंदन महतो जो अविनाश प्ले कर रहा है उसको झाड़ता है बेसिकली, उसको वो बताता है कि तेरी हर बात मान रहा हूँ या करता हूँ, तू भाई है इसलिए, तो बाप बनने की ज़रूरत नहीं है, तो बाप तो फिर हम भी हैं।
हम्म। हम्म yeah.
तो वो बहुत ही एक ऐसे पॉइंट पे आता है, क्योंकि अभी तक सीरीज जब आप देखेंगे तो वो उसमें ऐसा लगता है उसके अधीन है, उसको मान रहा है, उसकी सुन रहा है, उसको बड़े भाई की तरह मानता है, चीज़ें करता है।
हम्म हम्म
बट वो एक पोर्शन, एक पॉइंट आता है जहां पे उसको लगता है च्यवनप्राश को कि यार जिस माइंडसेट के साथ मैंने ये चीज़ शुरू करी थी और जिस जगह पे मुझे पहुंचना था, वहां पर ये एक गलती करके इसने बहुत बड़ा आ, मामला गड़बड़ कर दिया।
हम्म हम्म
वो जब आप सीरीज देखेंगे तो आपको पता लगेगा मैं कौन से मोमेंट की बात कर रहा हूँ।
हम्म
वहां पर मुझे टाइम लगा था because उसको बहुत फील भी करना था, वो रिस्पेक्ट अविनाश के लिए, मतलब उसके कैरेक्टर के लिए, बाकी जो लोग हैं उनके लिए। और you know वो ऐसे शूट भी ऐसे होने वाला था कि शाम बिल्कुल एकदम ढलते ही रात होनी थी और वो टाइम भी बड़ा कम था, उसमें इतना टाइम नहीं था कि लंबा टाइम है, हम सुबह से शूट कर रहे हैं, तो बिल्कुल वो शाम का टाइम होता है ना, शाम से रात के बीच का, तो वो एक अर्जेंसी, वो सारी चीज़ें मिलाकर वो एक सीन था, वो मुझे बहुत मज़ा आया था उस सीन को शूट करने में।
जी। हम्म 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 करण आपके लिए?
मैं सोच रहा था जब आपने सवाल पूछा कि क्या है, मेरे पास ऐसे कई सीन्स हैं।
अच्छा।
करेक्ट, मैं वही बोलने वाला था, मैंने इसके पास तो ज़्यादा सीन्स है वैसे।
Not for any other reason because ये मेरे लिए बहुत ही एस्पिरेशनल कैरेक्टर रहा है as an actor.
Hmm
You know, as an actor मेरी हमेशा इच्छा थी no to play a character which has so many shades and so many different relationships, you know, because I get to enjoy that as a character in this show. कि अमित का रिलेशनशिप एक जतिन के कैरेक्टर के साथ अलग है, एक uh, चंदन के कैरेक्टर के साथ अलग है, मेरी जो बीवी प्ले करते हैं निकिता, उनके साथ बहुत ही अलग टेंजेंट चलता है मेरा। Um, तो मुझे ये ये वेरिएशन का ना बड़ा एक उसमें चार्म है। तो मेरा और जतिन का एक सीन है जो मुझे बड़ा अच्छा लगता है, जो
डायलॉग है वो, डायलॉग वाला ना, हाँ
हैवी लोडेड है क्या बहुत?
हमारे मुझे हमारे दो सीन्स हैं जो मुझे बड़े मजा आए थे करने में।
वो
हाँ।
और वो मजा एक्चुअली पता है क्या है, मजा ना आपको सीन में तब आता है जब आपका को एक्टर भी उतना गिविंग हो।
हम्म
अम, तो जतिन के साथ वो सीन करने में मुझे बड़ा मजा आया था।
हम्म
अ, मैं बोलना नहीं चाहता क्योंकि वो कॉन्टेक्स्ट अगर पता चल जाएगा, एक तो लोग देखने लग जाएंगे कि एक्चुअली अच्छा किया कि नहीं किया है, जजमेंट शुरू हो जाएगी।
जजमेंट शुरू हो जाती, करेक्ट है
दूसरा मतलब एक पता चल जाएगा मैं किस चीज की बात कर रहा हूँ। प्लस मेरे को जो मेरा पहला दिन था अविनाश के साथ शूट करना, जो अविनाश और मैंने, मतलब हम सीरीज शूट कर रहे थे अपना अलग अलग, बट जो हमारा पहला दिन था to shoot together is actually the climax of the show.
hmm ओह अच्छा।
So which was quite interesting, the first day that we interacted with each other on camera uh, for two actors who are nemesis.
hmm
Um, that was quite interesting for me for a simple reason because वो वो सीन स्क्रिप्ट के माध्यम से ना बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग है actually.
hmm hmm
I can't even say कि बहुत जरूरी है, बहुत इंटरेस्टिंग है because हमारी जो सात एपिसोड की जो कहानी है, उस कहानी को हम एक बहुत ही अलग तरीके से रीओपन करते हैं क्लाइमैक्स में, और हमने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज ट्राई की है इन टर्म्स ऑफ राइटिंग।
हम्म हम्म अच्छा। अच्छा। हम्म
तो उसको बिलीफ देना was quite interesting and quite challenging for him and for me and for everybody on set.
hmm
So I remember that day so specifically.
यार। ये वही वाला सीन है जब मेरे को मैं याद आ गया, सॉरी मैंने गलत उस टाइम बोला।
नहीं, this is not with you.
नहीं नहीं, मैं वो वाला, मेरे को एकदम वो वाले सीन की याद आ रही है, वो वही वाला ना जब डाल के आता हूं मैं एंड यू से, अरे यार वो बहुत सही सीन है वो,
एक तो वो है, हाँ,
अच्छा।
करेक्ट, मुझे याद आ गया मेरे, हाँ वो मैं, मेरे को याद आ गया, बहुत सही, बहुत सही, मुझे वो उसी रात को हुआ था वो, करेक्ट है, करेक्ट,
वो कुछ अलग ही गया था वो उसी रात को। ये कुछ और हम बात कर रहे हैं।
वाह, ये नहीं नहीं, बड़ा अच्छा है ये।
सॉरी, हाँ वो,
जो मेरे दो सीन्स जतिन के साथ रहे हैं,
जी।
हाँ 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 हाँ, बहुत मजेदार सीन था।
वो मुझे दोनों ही मेरे सीन्स करने बहुत मजा आया था।
हम्म।
और क्या ना, एक तो वो बहुत ही वर्बोस सीन है, बहुत लाइंस हैं उसमें, बहुत डायलॉग्स, बहुत बैक एंड फोर्थ है, अ, तो खेलने का बड़ा मौका मिलता है।
हाँ।
और वाकई में बता रहा हूँ कि ये जतिन मेरे बाजू में इसलिए नहीं कह रहा मैं, बट अगर आपको अच्छा एक्टर मिल जाए ना तो आपका काम बेटर हो जाता है, क्योंकि आपको you get a play off immediately, you know.
Yeah. Very true. Very true. Yeah. Hmm.
So, uh, I really enjoyed playing off that scene जिसमें on that same day with you.
और मैं बिल्कुल, और बहुत सही बात इन्होंने मेंशन भी करी, और मैं इसमें एक और ऐड ऑन कर देता हूँ, बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं आपके, अ, इस तरह के सीन्स में ना कि अब परफॉर्मेंस दिखाता हूँ, वो कहीं नहीं था, वो ना इनमें था, और अगर ये जैसा बता रहे हैं ना वो मेरे अंदर आया, वो इतना रियल जिसे कहते हैं ना उसमें
Yeah. Hmm.
I think we just, हमने बड़ा honestly played off each other.
आया। हाँ बात, बात और
नहीं नहीं, ये क्रिकेट की भाषा में बात करूं, नॉन स्ट्राइकर एंड भागना चाहिए, तब दो के तीन रन मिलेंगे भाई, वरना तो मिलेगा ही नहीं।
हाँ नहीं, मैं, मैं बहुत सही इन्होंने उस सीन का जिक्र कर दिया, और वो बहुत ही इतना खूबसूरती से वो निकल के आया जिसमें कोई चांसेस होते हैं डायलॉगबाजी हो गई आजा सामने हमने
Yeah. Yeah.
और ऐसा होता है you know बहुत सारा, बहुत टाइम के एक्टर्स के बीच में कि, uh, स्पेशली अगर दो मेल एक्टर हैं
नहीं किया,
Hmm.
तो एक वो हो जाता है कि भाई मैं दिखाऊंगा आज कि मैं क्या करके आया हूँ, मैं क्या प्रिपेयर करके आया हूँ।
आ, आज परफॉर्मेंस दिखाता हूँ बेटा देख।
Luckily that was not there between him and me, and you know I think both of us understood the stakes.
Yeah.
Uh, even with Avinash, uh, the scene that I'm mentioning is a very similar, uh, important scene, and I think the importance of that scene was understood by everybody on set. There was pin drop silence.
Wow.
Uh, I'll never forget, I told my staff, मैंने कहा मुझे कुछ नहीं खाना, मुझे कुछ नहीं पीना, चाय कॉफी हेयर मेकअप कुछ नहीं चाहिए, एक बार आओ इसके बाद कुछ नहीं करेंगे।
जी, जी। जी।
जब तक वो सीन खत्म नहीं हुआ है मैंने पानी नहीं पिया, खाना नहीं खाया, because वो scene took the best out of me, क्योंकि वो बहुत ही एक्सपेरिमेंटल सीन है इन द शो।
हम्म। Yeah.
और बेस्ट बात है सेम सेंटिमेंट अविनाश ऑल्सो, uh, क्योंकि हम नेमेसिस हैं, वो कभी-कभी हो जाता है दो एक्टर के बीच में कि यार आज मैं दिखाता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ, बट लकीली ना वो उसके बीच में था ना मेरे बीच में था।
जी। जी।
वो भी बहुत गिविंग एज एन एक्टर, और मेरा वो पहला इंटरेक्शन था उसके साथ, तो मैंने उसको बोला कि मैं कहा एक काम करते हैं, रीड करते हैं जितना जब तक सेटअप हो रहे हैं, and he was also for it.
हाँ। हम्म। हम्म।
और मुझे रिहर्सल्स करना ना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि मुझे लगता है जितना आप रिहर्स करते हैं, जितनी आप लाइनें बोलते हैं, उतना आप सीन को ज्यादा समझते हैं।
Yeah. हम्म, हम्म।
अम, और वो हम दोनों को सीन करने में बहुत मजा आया था।
हम्म।
मतलब इट्स नॉट लाइक मजा किया यार क्या सीन किया है, but pure as just actors you get to enjoy doing something.
True.
Uh, he and I both really relished that scene, and I think that is, that is
मतलब इनके चेहरे की मुस्कान बता रही है, फाड़ दिया भाई ने।
बात फाड़ने की नहीं है, मैं आपको बताऊं,
I can see a ये बोलते हैं ना ट्विंकल इन दी आई जो होता है ना वो ऐसा आ रहा है Yeah.
यार ये आपको अगर खाना बनाने का शौक है अगर आपको उस दिन सारे सही इंग्रेडिएंट्स मिल जाए सही चीज पक जाए तो वो चखने में मजा आता है। आपकी भूख मिट जाती है क्योंकि खाना बनाते बनाते
Exactly like McDonald's Sunday.
You just really enjoy it. So I really enjoyed that scene. Outcome यार देखो आपके हाथ में नहीं है। नीरज सर हमेशा बोलते हैं the best thing you can take back from a project is your shooting experience.
Wow, that's so true.
And that's the only thing you should stay with.
That's so
Because that's the only memory you'll have of a project. उसके बाद तो यार you know how the audience receives it, when it releases, क्योंकि एक चीज को आप आइडिएट करते हैं जब तक रिलीज करते हैं वो दो साल का फर्क पड़ जाता है।
Hmm.
तो वो आपके हाथ में है ही नहीं वो trend.
Lovely so very excited to watch this show बहुत जल्द रिलीज हो रहा है नेटफ्लिक्स पर। You have to watch it because दो तीन सीन की जो बात की है ना Khakee The Bihar Chapter में वो देखना जरूरी है क्योंकि मैं रियली चाहता हूँ कि हम लोग है ना करण की आंखों में वो जूम करके देखे जो सीन का उन्होंने डिस्क्राइब किया है। But I am sure people will love it और ऐसा लग रहा है कि टू थ्री सीजन आने वाला है। आने वाला है? सेकंड थर्ड
वो मेकर्स बताएंगे twenty fifth of November Screens near you.
के प्यार पर डिपेंड करता है।
मेरे को लग रहा है आने वाला but many many congratulations thank you so much for joining
Thank you Karan, thank you so much भाई।